ग्रुप था और बाद में जो काम शुरू हुआ वो टीम वर्क हुआ। यस या नो? तो कई लोग ये भ्रम में होते हैं कि मेरे वहां टीम है, लेकिन आप लोगों को बता दो आपके वहां पर भी ग्रुप होता है। और टीम का अंतर क्या होता है और ग्रुप का अंतर क्या होता है वो आपको समझना जरूरी है। <clears throat> जैसे कि यहां पर हम देखते हैं ग्रुप के अंदर ऐसा होता है, इंडिविजुअल विजन होता है, फिर क्या होता है, वर्क भी इंडिविजुअल होता है, नो कोऑर्डिनेशन, कोई भी तरीके का कोऑर्डिनेशन नहीं होता है, इंडिविजुअल रूल्स होते हैं और कोई भी सपोर्ट सिस्टम नहीं होती। तो इस तरीके से काम करने वाला जो पैटर्न होता है जिस कंपनी का, वहां पर कोई टीम काम नहीं कर रही है, वहां पर छोटे-छोटे ग्रुप है। और जहां टीम होती है वहां पर क्या होता है, तो सबसे पहला एक विजन होता है कि कंपनी को इस दिशा में आगे लेकर जाना है। दूसरा यहां पर क्या होता है, वर्क टुगेदर, सब लोग साथ में मिलकर काम करते हैं, सबका एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन होता है, एक ही नियम होता है जिसको सब लोग फॉलो करते हैं और सपोर्टिंग सिस्टम वहां पर काम करता है, सब लोग एक दूसरे को समर्थ होकर साथ में लेकर ग्रो होते हैं, जो हमने वीडियोस के अंदर देखा। तो अब सवाल यह है, आप जब टीम बना रहे हो तो आपको चेक करना है कहीं ग्रुप तो नहीं बन रहा है, और अगर बन रहा है तो आपकी जिम्मेदारी है उस ग्रुप को टीम में कन्वर्ट करना एज अ लीडर। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब आपको क्लियर यहां पर होगा कि आपको अगर एक महान टीम बनानी है, एक बेहतर टीम बनानी है, तो अब आपको करने की जरूरत क्या है। तो अब मैं आप लोगों के बीच में ऐसे 11 स्टेप देने वाला हूं जिससे आप एक महान टीम, एक स्पार्टन जैसी टीम आप बना सकते हो। तो अब आपको देखना है और अब आपको समझना है सबसे पहला पॉइंट कि कभी भी कोई बंदा जब आपकी कंपनी में जुड़ रहा है, सबसे पहले क्लियर करना पड़ेगा his vision before starting work. काम शुरू करने से पहले उसको अपनी लाइफ में चाहिए क्या और हमारी कंपनी का विजन क्या है, इन दोनों को अलाइन करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये जब जुड़ेगा तब उस लेवल का परफॉर्मेंस वो बंदा कर पाएगा। क्लियर है? सेकंड काम जो अब आपको यहां पर करना है, बिल्ड his internal strength. हर बंदा जब आपके साथ काम करने वाला जुड़ेगा, सबकी ताकत अलग है, सबकी कमजोरियां अलग है, लेकिन उसके अंदर क्या है, वो क्या कर सकता है, उसको खुद को पता नहीं है, इसलिए वो जॉब करने के लिए आपके पास आया है। तो आपको पता होना चाहिए उसके अंदर कौन सी ताकत है और कौन सा काम करने में वो मास्टर है, और उसको उसकी ताकत से जगाना और उस लेवल पर उससे काम करवाना, ये हमारी जिम्मेदारी होती है कि उसकी अंदर की जो स्ट्रेंथ है ना, उसको मजबूत किया जाए।
थर्ड चीज जो हमें करने की जरूरत होती है, टेक कमिटमेंट। कोई भी बंदा जब आपकी कंपनी में जुड़ रहा है तो उसको हाथ मिलाकर ये बोलो कि आज से पांच साल आपको हमें देने पड़ेंगे। पांच साल अगर आपने दे दिए, आपकी जिंदगी बनाने की जिम्मेदारी गुरुकुल की, हमारी कंपनी की। और उससे भी वो कमिटमेंट लो कि सर पांच साल देना पड़ेगा तब ग्रोथ होगा। कमिटमेंट लो, कमिटमेंट दो, तब एक अच्छी टीम बनेगी। उसके बाद आपको यह समझना पड़ेगा पावर ऑफ डुप्लीकेशन। हर पर्सन को किसी और को तैयार करना होता है, लेकिन तरीका नहीं पता है। आज मैं आपको वो तरीका दे रहा हूं, लोगों को डुप्लीकेट करना कैसे है। तो बहुत सिंपल है ये तरीका। सबसे पहले आपको उनके साथ जब आप जुड़े हो तो जिस डिपार्टमेंट में उसको आपने काम पर रखा है, आपको एक वीक ये प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। फर्स्ट वीक, पहले सात दिन क्या करना है, आई डू यू सी, मैं करूंगा, आप देखते जाओ मैं कर कैसे रहा हूं। I do you see. Second week के अंदर जब वो बंदा आएगा उसको बोलना है यू डू आई सी। अब आप करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, मैं आपको चेक करूंगा कि आप प्रॉपर ढंग से वो चीज कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। और थर्ड वीक आएगा, again you do, no need to see, reporting only. अब आप करते जाओ, बेहतर कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, आप कंटिन्यू करो, लेकिन रोज शाम को आपको हमें रिपोर्ट देना है, क्योंकि रिपोर्ट से मैं जज कर पाऊंगा कि आज आपने क्या किया। और इतना सिंपल तरीका है। आज कोई भी कंपनी फास्ट में अगर ग्रो होती है तो उनके वहां यही चीज को करने की एसओपीस होती है, जिसको कहा जाता है स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसेस। और इसको इस तरीके से वो लोग तैयार करते हैं। तो ऐसे डुप्लीकेट लोग निकलते स्टार्ट हो गए। क्लियर है? तो आज के बाद हम किसी को भी तैयार कैसे करेंगे? हम करेंगे, उसको बताएंगे कैसे करना है, फिर वो करेगा, उसको देखेंगे वो कैसे कर रहा है, फिर उसको कंटिन्यू करवाते रहेंगे और बोलेंगे रिपोर्टिंग आपको देना है, ये फॉर्मेट में। फिर आगे बात करते हैं जो हमें समझना जरूरी है और सीखना जरूरी है, टीच हिम डिसिप्लिन। बहुत ज्यादा जरूरी होता है अनुशासन, और बहुत कम कंपनियों के अंदर ये डिसिप्लिन देखने को मिलता है। डिसिप्लिन जहां होता है वहां ग्रोथ होता है। और डिसिप्लिन की बात आती है तो मेरे दिमाग में एक ही नाम आता है, इंडियन आर्मी। कैसा भी बंदा हो, किसी भी तरीके का बंदा हो, कुछ भी कर रहा हो, अगर वो पांच साल आर्मी में चला गया तो उसका बॉडी लैंग्वेज भाई साहब बदल जाता है।
उसका बात करने का तरीका, उसका चलने का तरीका, उसका सब कुछ चेंज हो जाता है। तो क्या आपके वहाँ आपने अपने लोगों के बीच में कोई डिसिप्लिन बिल्ड किया है? तो डिसिप्लिन को दूसरी तरीके से बोलेंगे, आपके कंपनी के रूल्स एंड रेगुलेशन ये बनाने पड़ेंगे। आगे हम उसके ऊपर भी बात करेंगे कि क्या होना चाहिए। उसके बाद आपको देखना पड़ेगा work delegate rather than dumping. हम ज्यादातर लोगों को काम देते नहीं है, हम ज्यादातर लोगों को काम थोपते हैं। કેમ મેં કીધું ને એટલે હવે તારે કરવું જ પડશે, ये थोपना हो गया। तो थोपो मत, उसको दो। और देने का तरीका क्या हो गया, ये तरीका है टेलिंग वर्सेस आस्किंग। जब आप ज्यादा बोल रहे हो और सामने वाला सुन रहा है, इसका मतलब आप उसको थोप रहे हो। और देने का मतलब ये होगा वो ज्यादा बोल रहा है और आप उसको सुन रहे हो। क्यों? क्योंकि वहां पर क्या होगा, पूछना होगा, आस्किंग होगा कि ये मैंने आपको बताया था, ये आपने समझा, अंडरस्टैंड किया, आपको क्लियर हुआ। और दूसरी चीज यहां पर बताई गई है, गिव देम लिमिटेड अथॉरिटी। इसका मतलब यह होता है अगर उसको ग्रो होना है तो छोटी-छोटी जिम्मेदारियां दो। हर एक डिपार्टमेंट में काम करने वाला बंदा 500 से लेके 1000 तक का डिसीजन ले सकता है, 1000 से लेके 5000 का डिसीजन ले सकता है, 5000 से लेके 10000 का डिसीजन ले सकता है, 50000 से, से लेके लाख रुपए का डिसीजन ले सकता है। लाख के ऊपर अगर कोई डिसीजन लेना है तो मुझे पूछने आना। अपना क्या होता है, 200 रुपया वो टेम्पो वाले को देना होता है ना, तब भी भागे भागे अपने पास आता है बंदा, साहब आपन, साहब आपा ना आपन। फिर हम बोलते हैं रुक, फिर निकालते हैं खजाना, लो। क्यों? क्योंकि छुटता ही नहीं है अपने हाथ में से। तो लोगों को छोटी-छोटी जिम्मेदारियां दो और लोगों को फील कराओ कि ये उनकी भी कंपनी है, वो खुद बचाएंगे आपके, आपसे अच्छा, क्योंकि उसकी बार्गेनिंग आपसे भी अच्छी है। आपने कभी ये गौर नहीं किया होगा, लेकिन हम देते ही नहीं। हम क्या सोचते हैं, सब कुछ करेगा गब्बर खुद। फिर हमें सीखने की जरूरत क्या है कि हर पर्सन को जब हमने काम सिखा दिया, तैयार करवा दिया, उसके बाद हमें उसका करना है take daily report and give feedback. किसी ने सही कहा है कि जिस इंसान का अगर पूरे दिन काम करने के बाद अगर आप उससे रिपोर्ट नहीं ले रहे हो कि आज आपने पूरे दिन में किया क्या, मतलब समझना आप उसको फ्री की तनख्वाह दे रहे हो।
फ्री की सैलरी दे रहे हो, क्योंकि शाम तक आपने उसको पूछा ही नहीं है कि भाई साहब आज आपने पूरे दिन में किया क्या। तो रिपोर्ट लेना जरूरी है, जिसको हम कहते हैं टू डू लिस्ट। और उस रिपोर्ट के सामने एज अ लीडर आपको फीडबैक देना है कि ये आपने अच्छा किया, ये आपने बुरा किया, ये आपको सुधारने की जरूरत है। और ये जब डेली बेस के ऊपर देंगे तो डेली छोटा-छोटा इंप्रूवमेंट आएगा और वो छोटा-छोटा इंप्रूवमेंट एक बड़ा रिजल्ट प्रोड्यूस करेगा। हम तो क्या होता है, जब गलती होती है ना फिर ढूँढने निकलते, किसने किया था, नाम बताओ। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, डेली होना चाहिए। डेली ये सिस्टम आपको सेट करना है। फिर क्या करना है, take weekly and monthly reporting. Activities number 20 और पेज नंबर 59 पर आपको हमने एक सिस्टम बना कर दी है, एच डब्ल्यू करना, और ये वाली प्रैक्टिस आपको आने वाले 6 दिन में करके आना है। ये आपको हमने डेमोस्ट्रेशन दिया हुआ है कि आप वीकली मीटिंग में आपके वहां क्या करना है, गुड थिंग क्या है बात करो, बैड थिंग क्या है बात करो, नेक्स्ट वीक का प्लानिंग क्या है बात करो, किसने अच्छा परफॉर्म किया बात करो, और उसको क्या रिवॉर्ड मिलना चाहिए उसकी बात करो। ये एक सिस्टम बनाओ, तब आपको पता चलेगा कि आपकी इतनी अच्छी कंपनी में अच्छे परफॉर्मर लोग कहाँ है, कौन है, कौन अच्छा काम कर रहा है, आपको पता चलेगा। क्या गलत हो रहा है, क्या सही हो रहा है, ये आपको पता चलेगा। और अब आगे करना क्या है ना, वो आप उनको दे पाओगे छोटे लेवल पर। फिर आगे आपको करना है गिव देम चैलेंजिंग टास्क। कभी भी कोई इंसान जो होता है वो चैलेंज लेकर पैदा नहीं होता है, और चैलेंज लेना लोगों की फितरत नहीं होती है। हम खुद अगर दो रास्ते हमारे पास हो, एक सेफ रास्ता और एक चैलेंजिंग रास्ता, हम खुद सेफ रास्ते से जाना पसंद करते हैं। लेकिन जब जब किसी इंसान की जिंदगी में चैलेंजेस आती है, उसका चैंपियन है ना, तब पैदा होता है, तब जगता है। तो आज के बाद आपके लिए भी ये लागू पड़ेगा कि खुद भी एक रोज चैलेंज लो, खुद अपने लिए, और अपनी टीम में काम करने वाले लोगों को भी एक चैलेंज दो। और चैलेंज देना मतलब क्या? चैलेंज देना मतलब आपको ये समझना पड़ेगा, उसके कंफर्ट जोन में से उसको बाहर निकालना। मतलब आज तक उसने जो काम नहीं किया है वो काम करने का उसको अवसर देना, मौका देना। और कंडीशन अप्लाई पहले से पता होना चाहिए वो फेल होगा, टेंशन नहीं, उस लेवल का ही चैलेंज दो उसको कि उसको आप रिकवर कर सको। लेकिन आपको तो चैलेंज लेना रहेगा पर डे।
क्लियर? फिर आगे आपको करना रहेगा दसवीं चीज, अप्रिसिएशन करना पड़ेगा और अवार्ड रिवॉर्ड देना पड़ेगा अपने लोगों को। तो अप्रिसिएशन आप रोज कर सकते हो, परिवार में कर सकते हो, बच्चों के लिए कर सकते हो, टीम मेंबर के लिए कर सकते हो, कस्टमर के लिए कर सकते हो। अप्रिसिएशन एक ऐसी चीज है जहां पर एक रुपए का दाम लगता नहीं है, खाली बोलना होता है, लेकिन एज अ ह्यूमन हम इतने कंजूस है कि उसके बावजूद हम वो करते नहीं है। और अप्रिसिएशन का मतलब सिंपल है, जो चीज अच्छी है ना वो बताओ, झूठ मत बोलो। कई बार अप्रिसिएशन हम झूठ मूठ का करते हैं और सामने वाला पकड़ लेता है। और अवार्ड रिवॉर्ड देना शुरू करो। अच्छा काम किया, कुछ ना कुछ उसको अवार्ड रिवॉर्ड दो। जब अच्छा काम करने का अवार्ड रिवॉर्ड मिलता है, लोगों की आदत बन जाती है और अच्छा काम करने की, कि और इससे अच्छा करूंगा और कुछ मिलेगा, और अच्छा करूंगा और कुछ मिलेगा। कुछ नहीं प्लानिंग अगर समझ में आए तो हजार दो हजार का मंथली बजट प्लान कर लो, उसमें जो बेस्ट चीज आप उसको दे सकते हो वो देना शुरू करो। और कुछ ना समझ में आए तो दो हजार कैश दे दो, यहां से शुरू करो। वीकली जब आप उसके साथ बैठ रहे हो, पांच सौ रुपए का प्लानिंग लेकर चलो, पांच सौ से हजार, और उसके अंदर कोई चीज अच्छी दो। कुछ ना समझ में आए उसको जो काम की जरूरत है वो चीज उसको देना शुरू करो। क्लियर? अवार्ड रिवॉर्ड देना शुरू करो। और ग्यारहवां स्टेप जो मैंने आप लोगों को बताया था, डेप्थ बिल्डिंग। हर इस बिजनेसमैन का प्रॉब्लम ये आ जाता है, पहला चीज अगर जब यहां पर सेट हो जाता है तो हम दूसरे तक जाते ही नहीं है।